आजादी के अमरित महोद्सो पर प्रधानमंद्री नरिंद्र मोदी ने प्रतीक जिले में 75 अमरित सरोवरों के निर्माण की घोशना की थी नवादा जिले में इसी उजना को कैसे मुर्ध रूप दिया जा रहा है देखी हमारे समवादाता शाम सुन्दर कुमार के इस रूपोर्ट में नवादा जिले के कवा कोल प्रखंड की पांच पंचायतों में अमरित सरोवरों का निर्माण शुरू हो गया है निर्माण शुरू होने से स्थानिय लोगों के साथ साथ नरेगा के तहट काम कर रहे मजदूरों में काफी उत्सा है इस ख्षेत्र के किसान कहते हैं कि बरसात में पहार का पानी बहकर बेकार चला जाता था जल संग्रह की व्यवस्था नहीं थी इस वज़े से फसलों की सिचाई भी प्रभावित होती थी अब ये समस्या नहीं होगी साथ ही जानवरों के पीने के लिए पानी भी उपलब्द होगा मोदी जी का जो जोजना अमरी सरोवर है यह बहुत अच्छा है और इससे बहुत ही ज़्यादा लाव है किसान के साथ-साध आम लोगों को भी बहुत ज़्यादा फाइदा है इसमें जानवर यहाँ पे चरात बहुत सारा है और उसको पीने के लिए यहाँ पे कत्रित पानी गर्मियों में दिकत होता है इसलिए अभी अमरी सुरोवर होने से बहुत ही ज़्यादा फाइदा मिलेगा प्रखंड कारक्रम पदादिकारी आनुद विजये कहते हैं कि कवाकौल प्रखंड में पांच बड़े तालाब बनने हैं जिसके चारो और पैदल पथ भी बनाया जा रहा है विहार के अनेक जिलों में पेजल सहित पानी का काफी संकट है नल जल योजना से तुलाब मिल ही रहा है अब प्रतेक जिले में 75-75 तालाब बन जाने से पानी के समस्या काफी हद तक हल होने की उमीद है नवादा से श्याम सुंदर कुमार की रिपोर्ट दूरदर्शन समाचार पटना